Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. जैसे कि आप लोगों को पता है, मैं आपका JKSSB CLASS IV की जो RECRUITMENT का जो इंग्लिश का पोर्शन है आ, वो कवर करवा रहा हूँ, जो कि टोटल ट्वेंटी मार्क्स का है। और उसमें से ऑलरेडी मैंने आर्टिकल्स, डिटरमाइनर्स और स्पेलिंग्स कंप्लीट करवा दिया है आपको। अगर आपने वो लेक्चर्स अभी तक नहीं देखे हैं, आप Quant Study की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और वहाँ पे इंग्लिश का जो JKSSB CLASS IV की प्लेलिस्ट है वहाँ पर क्लिक करके आप मेरे सारे लेक्चर्स पिछले भी देख सकते हैं। तो आज से हमने synonyms and antonyms पढ़ना है। इस ये मैं टोटल फाइव लेक्चर्स में लूँगा या फोर लेक्चर्स में। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, one of the most important topics है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसलिए ये आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है क्योंकि इसमें से बहुत क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम में। तो उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक Quant Study चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएँ ताकि आपको जो है नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे अगली वीडियोस के। ठीक है, तो नेक्स्ट हम आज जो है, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, synonyms and antonyms. जैसे कि आपको पता है मैं आपको आ, हर वीडियो से पहले क्वेश्चंस पूछता हूँ, तो आज भी मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं, लेकिन इन क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं वो आपको वीडियो के एंड पे देने हैं, क्योंकि बीच में मतलब टॉपिक डिस्कस करते वक्त आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी, सारे वर्ड्स मिलेंगे, तो वहाँ से आप फिर इजीली जो है इनके आंसर्स दे सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, comment the synonym of generous. आपको जेनरस का जो सिनोनिम है वो कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में। टू है comment the antonym of valid. Valid का जो है एंटोनियम आपको कमेंट में करना है। उसके बाद make a sentence for the word eradicate. Eradicate जो है इसका जो इसके लिए मतलब इसके ऊपर आपको एक सेंटेंस बनाना है। ठीक है, उसके बाद make a sentence on the word abandon, और इसके लिए भी आपको सेंटेंस क्रिएट करना है जो कि हम आगे पढ़ेंगे। ऐसी आ, मतलब आ, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, वो पूरा जो है आपको मिल जाएगा मटेरियल। ठीक है, तो आज हमने डिस्कस जो करना है synonyms and antonyms. सबसे पहले जानते हैं कि synonyms होता क्या है। Meaning of a word is called the synonym of that word. मतलब एक वर्ड होता है, उसका जो मीनिंग होता है उसी को हम सिनोनिम कहते हैं, उस वर्ड का, उस पर्टिकुलर वर्ड का उसी को हम सिनोनिम कहते हैं, उसके मीनिंग को। ठीक है, अच्छा, अपोजिट ऑफ अ वर्ड जो है उसको हम एंटोनियम कहते हैं, उस पर्टिकुलर वर्ड का जो ऑपोजिट है उसको हम उसका एंटोनियम कहते हैं। ठीक है, ये क्लियर हो गया, ये बहुत ज़्यादा सिंपल है।
आज मैं आपको टोटल थर्टी जो है thirty synonyms and antonyms and words करवाने वाला हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत के साथ मैं आपके सामने कलेक्ट करके लेके आया हूँ। And those are very very important according to the exam examination point of view. Okay, तो हम चलते हैं उन पे डायरेक्टली। देखिए यहाँ पर टेन है और नेक्स्ट स्लाइड में आपको टेन दूंगा और नेक्स्ट तीसरी जो स्लाइड होगी उसमें भी टेन, मतलब टोटल थर्टी होंगी, ठीक है। और इनकी जो है मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करूँगा ज़रूर, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला वर्ड जो है हमारे पास वो क्या है, ऑकवर्ड। ऑकवर्ड क्या होता है? ऑकवर्ड होता है अजीब, मतलब आ, एक तरह का बोल सकते हैं आप एक रफ, मतलब no skills, without any skills, जिसके पास कोई स्किल्स नहीं हो, कुछ नहीं हो, ठीक है। तो इसका जो है सिनोनिम क्या हो जाएगा, रफ, जिसको हम दूसरा ना मतलब क्लमसी भी बोलते हैं दूसरे नाम से, ठीक है। अच्छा, उसके बाद इसका एंटोनियम देख देख लेते हैं। तो मैंने आपको बताया कि अनस्किल्ड जो होता है ना उसको हम ऑकवर्ड कहते हैं। तो एंटोनियम क्या हो जाएगा इसका, स्किलफुल, स्किलफुल या फिर क्लेवर, जिसको जिसका मीनिंग चालाक होता है, ठीक है। एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि आपको जो है वर्ड्स को यहाँ पे इंटर रिलेट करना है, आपको इंटरकनेक्ट करना है वर्ड्स को, ताकि अगर आपको फॉर एग्जांपल जो है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। देखिए फॉर एग्जांपल अगर आपको इसका इसका मतलब मीनिंग पूछा जाए क्लमसी का, तो आपको क्या करना है, ऑकवर्ड या रफ डाल डाल देना है, मतलब सिनोनिम इसका जो है ऐसे डालना है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद बात करते हैं अपेरेंट की। अपेरेंट क्या होता है? अपेरेंट होता है ऑब्वियस। ऑब्वियस मतलब जो ओपन होता है, मतलब खुले तरीके से हमें पता होता है, उसको हम क्या कहते हैं, अपेरेंट। एविडेंट, ऑब्वियस या रफ, इसके जो है सिनोनिम्स है। उसी तरह से एंटोनिम्स क्या हैं इसके, डाउटफुल, मतलब मैंने बताया ये जो है ओपन मतलब ऑब्वियस होते हैं, तो इसका मतलब जो है अपेरेंट क्या हो, ये अपेरेंट का एंटोनियम क्या हो जाएगा, डाउटफुल या मास्क्ड। इन दोनों में से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि मास्क्ड जो है इसका जो आप मतलब एक एंटोनियम बताओ, तो आप बोल सकते हैं वहाँ पे रफ या ऑब्वियस इनमें से, ठीक है। इस तरह से आपको ये करने होते हैं इंटर रिलेट। बाकी इसमें बहुत ज़्यादा वर्ड्स हैं बीच में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तीसरा हमारे पास वर्ड है बेनीवोलेंस। इसका मीनिंग होता है अच्छी, एक अच्छी इंसानियत, ठीक है। तो मतलब ह्यूमैनिटी या जेनरोसिटी। जेनरोसिटी भी क्या होता है, बेनेवोलेंस। ह्यूमैनिटी भी क्या होता है, बेनेवोलेंस। अच्छा, इसका ऑपोजिट अगर हम देखें तो इनह्यूमैनिटी, ठीक है।
या इसको हम अनकाइंड भी कह सकते हैं, ठीक है, जो कि काइंड ना हो, जो कि इनह्यूमैन हो, ठीक है, इनह्यूमैनिटी जिसमें हो, उसका अपोजिट क्या आएगा अब, जेनरोसिटी, ह्यूमैनिटी या बेनेवोलेंस। अब यहाँ पर बेनेवोलेंस, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतलब इनके अपोजिट्स अगर आपको बताने हैं, ठीक है। इसी तरह से जेन्युइन, जेन्युइन के देखिए यहाँ पे रियल और ट्रस्टवर्थ। जेन्युइन होता है एक रियल, ठीक है, जो फेक नहीं होता है, ठीक है, जिस पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से इसका ऑपोजिट क्या हो गया, फेक या अनरियल। उसके बाद कॉन्शियस, कॉन्शियस, कॉन्शियस क्या होता है, अवेयर। कॉन्शियस होता है जो कि बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है या बहुत ज़्यादा अवेयर होता है, ठीक है, तो मतलब चीज़ों को बहुत जल्दी जो है ग्रैस्प कर लेता है, उसको हम क्या कहते हैं, कॉन्शियस। तो इसके जो synonyms बनेंगे वो क्या है, अवेयर और अटेंटिव। उसी तरह से इसके जो अगर एंटोनियम देखने हैं तो अनअवेयर और इग्नोरेंट, ये तो आप इजीली समझ जाएंगे यहाँ से ही। उसके बाद बात करते हैं कंपैशन की। कंपैशन क्या है? कंपैशन का मतलब होता है एक हमदर्दी, अच्छाई, ठीक है। तो इसी तरह से इसका मीनिंग काइंडनेस और सिंपैथी, यानी कि synonyms हो जाएंगे। इसका उल्टा अगर देखें तो क्रूअल्टी, यानी कि जुल्म करने वाला, और एक और चीज़ है बारबरिटी, ठीक है। उसके बाद कॉन्कर, कॉन्कर की जो मतलब हम synonyms देखें तो कॉन्कर का होता है मतलब एग्री करना, एक्सेप्ट करना, या फिर मतलब किसी चीज़ में अपना कॉन्सेंट दिखाना कि I agree with something that, मतलब किसी चीज़ में अगर मैं एग्री करता हूँ तो which means I am concurring that thing, right. उसके बाद इसका एंटोनिम अगर देखें तो डिफर या डिसएग्री, किसी चीज़ को डिसएग्री करना, ठीक है, ठीक है। उसके बाद ये भी हो गया। तो उसके बाद डेलिबरेट क्या होता है, कुछ चीज़ इंटेंशनली करना, जानबूझ के, ठीक है। इसी तरह इसका इंटेंशनल आएगा एक, और दूसरा मीडिएट, ठीक है। तो रैश क्या होता है, उसका अपोजिट, ठीक है, जो कि अनइंटेंशनली या फिर सडनली हुआ, तो मतलब सडन भी क्या है इसका दूसरा आएगा, ठीक है, दूसरा एंटोनियम। ओके, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद नाइन्थ जो है हमारे पास वो क्या है, डीके। डीके का मतलब क्या होता है, डीके का मतलब होता है किसी चीज़ को डिकम्पोज करना, मतलब किसी चीज़ का या डिकम्पोज हो जाना, बेसिकली रॉटिंग, मतलब रॉट हो जाना किसी चीज़ का, ख़राब हो जाना। ओके, तो डिकम्पोजिशन एंड कोलैप्स जो है इसके synonyms आएंगे। उसके बाद इसके Antonyms अगर देखें तो फ्लरिश एंड प्रोग्रेस, ठीक है। उसी तरह से एस्टीम क्या होता है, एस्टीम होता है रिस्पेक्ट, रिगार्ड्स, ऑनर, इज्जत, ठीक है। उसी तरह से डिसरेस्पेक्ट या रिडिक्यूल जो है इसके Antonyms हो जाएंगे, ठीक है।
अच्छा नेक्स्ट देखते हैं अब। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? वर्ड एलेवेंथ नंबर पे इरेडिकेट ठीक है? इरेडिकेट होता है मतलब ख़त्म कर देना किसी चीज़ को, या आ, मतलब इसी तरह से अबॉलिश का अबॉलिश का मतलब भी क्या होता है? एक सेकेंड। हम्म देखिए अबॉलिश और डिस्ट्रॉय अबॉलिश का मतलब भी क्या होता है? ख़त्म कर देना और डिस्ट्रॉय का मतलब भी क्या होता है? ख़त्म कर देना। अब देखिए ख़त्म या तबाह कर देना बोल सकते हैं आप, ठीक है? तो एंटोनियम्स में अब अगर आप देखें तो सिक्योर मतलब बचा के रखना या रिस्टोर दोबारा से किसी चीज़ को ठीक करना, ठीक है? फॉर एग्जांपल हम बोल सकते हैं इंटरनेट कब होगा रिस्टोर फोर जी इंटरनेट मतलब यहाँ पे JAMMU एंड KASHMIR में। आप समझ रहे हैं आई होप तो उसको हम रिस्टोर कहते हैं किसको? आ, किसी चीज़ को मतलब दोबारा से लाना कहीं पे, ठीक है? उसी तरह से इनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा, ठीक है? ह्यूज इमेंस या स्पेशियस मतलब ह्यूज और इमेंस भी क्या होता है? बड़ा होता है। स्पेशियस भी क्या होता है? मतलब एक तरह का बहुत बड़ी चीज़ होती है। आपको जो है मेन मीनिंग पे ध्यान रखना है कि इनॉर्मस का मतलब होता है बिग तो आप क्या है एग्जाम में इजीली उसको कर पाएंगे, ठीक है। अच्छा, उसी तरह से स्मॉल और निग्लिजिबल, इसका अपोजिट किसका? इनॉर्मस का। स्मॉल या निग्लिजिबल, मतलब निग्लिजिबल क्या होता है? जिसको हम निग्लेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इल्यूसिडेट, इल्यूसिडेट का एनलाइटन या क्लैरिफाई। एनलाइटन क्या होता है? टू गिव नॉलेज बोल सकते हैं, या किसी चीज़ को क्लैरिफाई कर कर देना किसी के साथ में, ठीक है। अच्छा, इसके Synonyms क्या हो जाएंगे? क्लैरिफाई और क्लैरिफाई और एनलाइटन, ठीक है। उसके बाद इल्यूसिडेट का अगर हम एंटोनियम देखें तो कंफ्यूज या डिस्टोर्ट, मतलब कंफ्यूजन, अगर इसका जो है क्लेरिफाई कर देना इसका Synonym है तो इसका एंटोनियम क्या होगा? कंफ्यूज कर देना, ठीक है। तो जिस अगर दूसरा एंटोनियम देखें तो डिस्टोर्ट है इसका, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखते हैं हम फॉरसेक का। फॉरसेक का क्या होता है? फॉरसेक मतलब होता है छोड़ देना किसी चीज़ को, दैट इज़ डिजर्ट भी बोल सकते हैं हम इसको। ये वो वाला डेजर्ट नहीं है, ठीक है, आ, मतलब ये सैंड वाला डेजर्ट नहीं है। अबंडन, अबंडन भी जो है वो छोड़ देना ही होता है इसका मतलब।
ये भी जो है इनके synonyms बनेंगे। उसके बाद इसके Antonyms देख लेते हैं। होल्ड, मेंटेन या क्लेम, मतलब होल्ड करके रखना। पहले यह हो, हो गया था छोड़ देना, अभी होल्ड का मतलब क्या होता है, मतलब पकड़ के ही रखना, ठीक है, चीज़ को। मेंटेन मतलब उस चीज़ को कंटिन्यूसली मेंटेन रखना, या क्लेम, ठीक है, ये तीनों इसके ऑपोजिट। उसके बाद बात करते हैं फैटिग की, जिसका मीनिंग क्या होता है, टायर्डनेस, मतलब थकावट। इसको हम दूसरे में एक्सर्शन भी बोल सकते हैं। और इसका अपोजिट लिवलीनेस या विगर, ठीक है, ओके। उसके बाद इसी तरह से गॉर्जियस है हमारे पास, जिसका मीनिंग मैग्निफिशेंट होता है, बहुत ही आ, मतलब ग्रैंड इसको हम कह सकते हैं। उसके बाद आ, मतलब ये चीज़ें आपको ज़रूरी याद रखनी है जो थर्टी मैं दे रहा हूँ, ताकि आगे जो हम प्रैक्टिस कर रहे होंगे उस time पे हो सकता है मैं आपको इन्हीं में से भी पूछूँ, और मतलब दूसरे भी जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट मुझे लगता है होंगे मैं सारे लेके आऊँगा, ठीक है, आपके लिए। उसके बाद Antonyms क्या है इसके, डल और मॉडेस्ट। <clears throat> डल और मॉडेस्ट इसके Antonyms, ठीक है। उसके बाद डिमिनिश, डिमिनिश और इसके जो है डिमिनिश होता है डिक्रीज करना किसी चीज़ को, या डिक्लाइन या रिड्यूस। अपोजिट इंक्रीज या फ्लेयर अप। उसी तरह से पेरिलस होता है डेंजरस, खतरनाक, ठीक है, हैजार्डस या रिस्की चीज़, लेकिन इसका एंटोनियम क्या होता है, सेफ और सिक्योर, ठीक है। सिमिलरली डिलीजेंट क्या होता है, हार्ड वर्किंग, ठीक है, जो बहुत हार्ड वर्क करता है उसको हम डिलीजेंट कहते हैं। जैसे कि आप लोग हार्ड वर्क करते हैं तो आपको क्या कहेंगे, डिलीजेंट। उसी तरह से लेज़ी जो मतलब काम नहीं करता है, इनएक्टिव रहता है, उसको हम क्या कहते हैं, इनएक्टिव या लेज़ी। उसके बाद जुडिशियस, जुडिशियस क्या होता है, थॉटफुल, जिसमें बहुत ज़्यादा अक्ल होती है उसको हम जुडिश जुडिशियस कह सकते हैं, और प्रूडेंट भी उसी को हम कह सकते हैं। अगर इसका अपोजिट देखना हो तो इरेशनल या फुलिश, मतलब बहुत ही बेवकूफ़ इंसान टाइप, ठीक है। मान लीजिए अब बेवकूफ़ ही हुआ ना वो, जिसके मतलब दिमाग में अक्ल जैसी नहीं हो ज़्यादा, जो अपनी जो है अक्ल यूज़ नहीं करता हो, उसको क्या कहेंगे, इरेशनल या फुलिश। ओके, तो नेक्स्ट बात करते हैं अब हमारे जो आखिरी टेन वर्ड्स हैं उनकी। वो ट्वेंटी वन क्या है हमारे पास, जेनरस, ट्वेंटी वन वर्ड, ठीक है, जेनरस है हमारे पास ट्वेंटी फर्स्ट वर्ड।
ट्वेंटी फ़र्स्ट वर्ड क्या है हमारे पास? जेनरस, जिसका मीनिंग होता है मतलब बहुत ही अच्छा इंसान, या यानी कि वो जो है वो आ, मतलब खुदगर्ज नहीं होता, ठीक है, जिसका मतलब हुआ मतलब अनसेल्फिश। और इसका मतलब क्या होगा, इसको हम दूसरे मतलब वे में कैसे बोलेंगे, लिबरल। उसी तरह से इसका एंटोनियम क्या है, ग्रीडी या सेल्फिश, जो कि खुदगर्ज है, ग्रीडी मतलब जिसमें ग्रीड बहुत ज़्यादा है। उसके बाद इंटीमिडेट, इंटीमिडेट मतलब होता है फ्राइटेंड या फिर होपलेस। तो इसका ऑपोजिट क्या आएगा, डेफिनेटली एनकरेज मतलब बढ़ावा। उसके बाद कॉन्सोल भी जो है इसके लिए सेकंड वर्ड है, किसके लिए, एनकरेज के लिए, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद इंडल्ज है हमारे पास। इंडल्ज का जो मीनिंग होता है वो क्या है, कंफर्ट, मतलब कंफर्टेबल हो जाना या सेटिस्फाई या फिर पैम्पर भी इसी के लिए वर्ड है। अच्छा, इसका ऑपोजिट अगर देखना हो, एनॉय, ट्रबल या डिस्प्लीज। डिस्प्लीज क्या होता है, मतलब ना खुश हो जाना, ना खुश मतलब खुश नहीं, ठीक है, जिसका हम ट्रबल भी बोल सकते हैं। ट्रबल होता है यही टेंशन में आना, एनॉय भी वही होता, मतलब इंटर रिलेटेड हैं ये वर्ड्स, इसलिए इनके तीन एंटोनियम्स ये आएंगे, ये, ये और ये, ठीक है। उसके बाद लेविश, लेविश जो है, लेविश होता है कि जो कि मतलब बहुत एबंडेंस में है, कहीं पे बहुत ज़्यादा अवेलेबिलिटी में है, तो जैसे ये अबंडेंट, एक्सेसिव, ये जो आएंगे इसके सिनोनिम्स आएंगे। उसी तरह से इसके एंटोनियम्स क्या, स्कैर्स, डिफिशिएंट और फ्रूगल। डिफिशिएंट क्या होता है, आपको इस तरह से याद रखें, डिफिशिएंट क्या होता है, कमी, मतलब किसी चीज़ की कमी। तो स्कैर्स और फ्रूगल भी क्या हो गए, मतलब इसके हम्म, इसके ही मीनिंग, डेफिशिएंट के मीनिंग हो गए, ठीक है। उसके बाद मॉडरेट की बात करते हैं। मॉडरेट होता है लिमिटेड या रीजनेबल या फिर टेम्परेट आप बोल सकते हैं, मतलब जैसे हाई, लो और मॉडरेट, बीच में जो आया वो मॉडरेट कह सकते हैं। तो लिमिटेड भी आप इसको कह सकते हैं और रीजनेबल भी कह सकते हैं एक वे में। अगर इसका ऑपोजिट देखना हो तो एक्सेसिव या एक्स्ट्रावेजेंट। उसके बाद नेस्टी क्या होता है, नेस्टी होता है ऑफेंसिव। ऑफेंसिव मतलब क्या होता है, ऑफेंसिव मतलब हम्म, किसी चीज़ में अगर हम ऑफेंड हो जाते हैं, बुरा लग जाता है, तो उसको हम नेस मतलब नेस्टी भी बोल सकते हैं, ऑफेंसिव या डिफाइल्ड कह सकते हैं हम उसमें उसको। तो प्लीजिंग क्या हो गया, प्लीजिंग होता है खुश होना, तो मतलब किसी जब जो चीज़ अट्रैक्टिव हो तो उसी से हम खुश होएंगे, मतलब ये दोनों जो हैं इसके एंटोनियम्स बनेंगे, किसके, नेस्टी के। उसी तरह से रिलिंक्विश, रिलिंक्विश का जो सिनोनिम है उसका मतलब भी होता है छोड़ देना, अबैंडन और फॉरसेक।
इसके सिनोनिम्स आएंगे, जिन दोनों का मतलब क्या होता है ये हमने पहले भी पढ़ा, इनका मतलब क्या होता है, छोड़ देना। उसके बाद अच्छा Antonyms अगर इसके देखें तो परसिस्ट या कंटिन्यू, मतलब छोड़ना नहीं, होल्ड करके रखना, कंटिन्यू रखना, ठीक है, वो एक ही बात हो जाती, पहले भी जो हमने पढ़ा एक ही बात हो जाती है यहाँ पे। उसके बाद टेम्परेट क्या होता है, कूल या मॉडरेट, ये भी हमने पीछे पढ़ा कि मॉडरेट क्या होता है इसका मीनिंग। तो इसी तरह मैंने उस time भी आपको बताया था कि मॉडरेट का मीनिंग कूल होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर बात करें इसके जो मतलब एक्सेसिव, एक्सेसिव क्या होता है, बहुत ज़्यादा, मतलब एक्स्ट्रा, इसको हम एक्स्ट्रा वेजन भी कह सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है। बॉस्ट्रस, बॉस्ट्रस भी कह सकते हैं। ये जो हैं दोनों आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि हो सकता है किसी किसी के लिए ये बॉस्ट्रस जो वर्ड है वो ये नया जैसा हो, बट ये आपको याद रखना है। आ, अगर आपको नहीं याद रहता है एक बार आप गूगल करके देख लें, उसके बाद आपको याद रहेगा। अच्छा, ट्वेंटी नाइन्थ जो है हमारे पास वो क्या है, विजिलेंट। विजिलेंट का मतलब होता है एक्टिव या अटेंटिव। जैसे पहले हमने क्या पढ़ा था, इससे पहले भी हमने एक वर्ड पढ़ा था जिसका मीनिंग भी था अटेंटिव। आप वो कमेंट में करें जो हमने पढ़ा था। एक्टिव और ऑब्जर्वेंट। ऑब्जर्वेंट भी क्या होता है, जो मतलब बहुत ध्यान देने वाला होता है, ठीक है। तो इनअटेंटिव जो है और इनएक्टिव इसके Antonyms हो जाएंगे। ओके, अभी आज का जो लास्ट है हमारे पास वो क्या है, वैलिड। वैलिड मतलब वैलिड होता है बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक, किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा मतलब आ, हमें पूरा पता है कि ये चीज़ ऑथेंटिक है। उसी ऑथेंटिक की क्या एग्जांपल दूँ मैं, आपको पता भी होगा। जैसे कि हम ZDO ऑफिस से कोई आ, मतलब लिख के लाते हैं कोई सर्टिफिकेट वगैरह, वहाँ पे उनका एक ऑथेंटिक ऑथेंटिसिटी होती है उनकी, ठीक है, कि वो हमें प्रोवाइड करते हैं, तो उसको हम ऑथेंटिक कहते हैं। अब अगर वही चीज़ हम कहीं और से लेके आएँ लेकिन नाम हम ZDO ऑफिस का दें तो वो ऑथेंटिक नहीं होगी वहाँ की, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप। तो वैलिड का मतलब होता है ऑथेंटिक, जिसको हम साउंड भी कहते हैं। ये वो वाला साउंड नहीं है, सुनने वाला नहीं है, ठीक है, ओके। उसके बाद इसके जो अगर Antonyms देखें हम तो अनसर्टन या जो ऑथेंटिक नहीं है, ठीक है, ऑथेंटिक नहीं है, ओके। ऑलराइट, सो नेक्स्ट जो है हम, मैं इसमें आपके चार लेक्चर्स लेके आऊँगा, या मतलब तीन या चार लेके आऊँगा, जिसमें हम खाली प्रैक्टिस करेंगे Synonyms and Antonyms की। चार क्यों? क्योंकि ये जो दो पार्ट्स हैं मैं एक ही में कवर करवा रहा हूँ, Synonyms भी और Antonyms भी। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो thank you so much for watching. I will see you in the next video. Okay, bye bye, take care.